छत्तीसगढ़ के बस्तर में एक ऐसा मंदिर है जहां बस्तरवासी अपनी अपनी मनोकामना पूरी होने के लिए देवी को काला चश्मा चढ़ाते हैं। ये मान्यता सैकड़ों सालों से लगातार चली आ रही है। दरअसल बस्तर जिले के कांगेर वैली national पार्क के कोटमसर गांव में हर तीन सालों के अंतराल में देवी बास्ताबुंदिन की यात्रा होती है। ग्रामीण भक्त देवी को चश्मे चढ़ाकर जंगल के हरे भरे रहने की कामना करते हैं। बस्तर के आदिवासियों के लिए बस्तर के घने जंगल जीवन यापन के लिए सबसे उत्तम और कुदरती देन है। आदिवासियों का मानना है कि भगवान उन्हें जंगल वरदान के रूप में भेंट कर चुके हैं। आदिवासी अपने जंगल को जान से भी ज्यादा चाहते हैं। वो न केवल जंगल का संरक्षण संवर्धन मन से करते हैं, बल्कि अपनी आराध्य देवी से मन्नत मांगते हैं कि उनके जंगल को किसी की बुरी नजर न लगे। इसके लिए ग्रामीण बाकायदा अपनी आराध्य देवी को नजर का चश्मा भी चढ़ाते हैं।
कि इसमें बहुत सारा पेड़ पौधे, जल, जंगल, जमीन, नदी, पहाड़ी, ये सब हमारा देवी देवता के भरोसा में रहते हैं। क्या है कि कोई देवी देवता का कहना ही है कि मेरा जितना भी सुरक्षित जगह में हम बैठे हैं तो हम किसी का नज़र ना लगे, इसीलिए मतलब काला चश्मा पहनाया जाता है।
ये चश्मा देवी भी बोलते हैं मतलब यहाँ पूर्वजों से बनाते आ रहे हैं। ये जल जंगल जमीन हमारा सुरक्षित रहे, खेत कल्याण और खेती बाड़ी सही तरीके से कमाई हो दमाई हो, जो भी रोजगार है वो सही तरीके से मिले बोल के चश्मा चढ़ाते हैं।
ऐसे मंदिर है जहां लोग मन्नत के तौर पर माता के समक्ष चश्मा चढ़ाते हैं। आइए चलते हैं उस कुटुमसर में बास्ताबुद्दीन की माता के दरबार, जहां पे यात्रा के दरमियान लोग माता के समक्ष काला चश्मा चढ़ाकर अपनी मन्नतें पूरी करते हैं। इस वक्त हम कोटमसर गांव के बास्ताबुद्दीन मंदिर में मौजूद हूं और इस बास्ताबुद्दीन मंदिर का खास विशेषता ये है कि इस मंदिर में माता के समक्ष काला चश्मा चढ़ाया जाता है। आप देख सकते हैं यही वो बास्ता माता के मंदिर के वो माता की प्रतिमा आपको नजर आ रहा होगा। इस मंदिर, इस माता के समक्ष लोग अपने मन्नत के लिए काला चश्मा चढ़ाया जा चढ़ाते हैं और लोगों का मानना है कि क्षेत्र के जो लोग हैं उसका मानना है कि ये कांगेर वैली जो है राष्ट्रीय उद्यान है और इस हरे भरे पेड़ पौधे के ऊपर किसी की नज़र न लगे। साथ ही जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं वो प्रकृति की पुजारी होते हैं, तो इस पर निश्चित रूप से जो प्राकृतिक पुजारी जो आदिवासी समुदाय के लोग होते हैं वो हमेशा अपने प्रकृति से प्रेम रहते हैं, प्रेम करते हैं और इसी के चलते आज वो भी एक समक्ष मौजूद है जहाँ पे माता के समक्ष काला चश्मा अर्पित कर इस जल जंगल जमीन की रक्षा की कामना कर रहे हैं।